Hello innovative mommies, welcome to my channel. आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही रिक्वेस्टेड टॉपिक है। मेरे एक सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने मुझे बोला कि आप इस चीज़ पे वीडियो बनाएं कि जो बेबी बॉय है उसका जो प्राइवेट पार्ट होता है उसमें जो फोर स्किन होती है उसको बैक कैसे करें, उसकी साफ़ सफाई कैसे करें। तो चलिए इस टॉपिक पे बात करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो जानते हैं कि कौन सी ऐसी एज होती है जिसमें जो फोर स्किन होती है वो खुद ही बैक होनी स्टार्ट हो जाती है। देखिए, एक नेचुरल प्रोसेस है। बच्चे जब दो साल का होता है, दो साल से छः साल के बीच में बच्चे की जो फोर स्किन होती है प्राइवेट पार्ट की, वो खुद ही बैक होनी स्टार्ट हो जाती है। और ये ये जो प्रोसीजर है पूरा, ये दो साल से स्टार्ट हो जाता है। दो साल के बाद वो खुद ही बैक होने लग जाती है नेचुरली, उसमें आपको कुछ नहीं करना होता। हाँ, अगर बच्चा छः साल से ऊपर हो गया है और उसकी फोर स्किन फिर भी बैक नहीं हो रही है तो एक बार आपको डॉक्टर को ज़रूर कंसर्न करना चाहिए। अब जानते हैं कि ये क्यों इम्पोर्टेंट है कि उस स्किन को बैक किया जाए। देखिए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर वो स्किन बैक फोर स्किन जो है वो पेनिस से बाहर ऊपर को नहीं जाएगी तो उससे क्या होगा कि बच्चे को बहुत सारी पेनाइल रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, जैसे इन्फेक्शन हो सकता है, इन्फ्लेमेशन हो सकता है, इरिटेशन हो सकती है, या उसको यूरिन पास करते हुए उसको पेन हो सकती है। और अगर वो फोर स्किन बच्चा जब छः साल से ऊपर हो गया है और अगर वो फोर स्किन फिर भी वो फ्रंट वाले पोर्शन के साथ अटैच ही है तो सर्जरी भी करवानी पड़ सकती है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो फोर स्किन बैक आए, अपने नेचुरल जो उसकी प्लेस है उस पर आए, ताकि आप फ्रंट वाले पोर्शन की साफ़ सफाई भी बच्चे की कर सकें और बच्चे को यूरिन पास करते हुए कोई भी प्रॉब्लम ना हो और ना ही वो सब तरह के इन्फेक्शंस वगैरह से भी बच। तो अब जानते हैं कि जो हमारी फोर स्किन होती है बेबी बॉयज़ में, उसको हमें खुद बैक करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, और अगर करना चाहिए तो किस हिसाब से करना चाहिए और उसकी क्लीनिंग आपको कैसे करनी चाहिए। देखिए, सबसे पहली जो बात है वो ये है कि मैंने आपको बताया कि दो से छः साल के बीच में नेचुरली है जो वो पुल आहिस्ता आहिस्ता बैक होनी स्टार्ट हो जाती है। लेकिन आप क्या कर सकते हैं, जब आपका बेबी छोटा है तो आप हल्के हाथों से, बिल्कुल भी आपको फोर्स बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करनी है, आप हल्के हाथों से उसको बैक करने की कोशिश ज़रूर कर सकते हैं। आ, लेकिन आपको इसमें बिल्कुल भी फोर्स नहीं लगानी, इस चीज़ का आप बिल्कुल ख्याल रखें। अब बात आती है कि आपको उसको बैक करना कैसे। देखिए, जब आप बच्चे की मसाज करते हैं तब आप थोड़ा सा ऑयल लेके फोर स्किन को थोड़ा थोड़ा हल्के हाथों से बैक करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन आप फोर्स बिल्कुल भी अप्लाई ना कीजिए। अगर बच्चा रोता है तो आप इमीडिएटली उस प्रोसीजर को बंद कर दीजिए, क्योंकि क्या है, बच्चा बता नहीं सकता, मे बी उसको वहाँ पे इरिटेशन हो जाए या फिर रेडनेस हो जाए, तो आपको इस चीज़ को बिल्कुल अवॉइड करना है कि फोर्स नहीं लगानी है। दूसरा, आप क्या कर सकते हैं, जब आप बच्चे को नहलाएंगे बच्चा जब टब में बैठा होगा पानी में तो उसका ध्यान थोड़ा सा बच्चा खेलने की तरफ होता है, तो उस टाइम उसका ध्यान थोड़ा खेलने की तरफ जब हो तो आप क्या कर सकते हैं, तब भी फोर स्किन को पकड़ के आप थोड़ा हल्के हाथों से उसको बैक करने की कोशिश कर सकते हैं। थोड़ा सा आप बैक करिए और उस पर पानी आप पानी की धार आप डाल सकते हैं ताकि वहाँ जो जो वाइट म्यूकस वगैरह डिपॉजिट हो जाता है वो भी बिल्कुल साफ़ हो जाए। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि साफ़ सफाई भी करनी है बच्चे की जब भी, तो बच्चे को उसमें मतलब बिल्कुल भी पेन ना महसूस हो, ना ही वो उसको कोई इरिटेशन महसूस हो। आपको कोई उस पर हार्श सोप अप्लाई नहीं करना है, आपको सिंपल वाटर से और जो बच्चों के बेबी सोप्स आते हैं आप उससे साफ़ सफाई बच्चे की प्राइवेट पार्ट की कर सकते हैं। बच्चे के प्राइवेट पार्ट की हाइजीन मेंटेन करते हुए आपको एक चीज़ का और ख्याल रखना है कि आप रेगुलर आप बच्चे का नैपी जो है वो चेंज करते रहें। मैंने आपको अपनी पहले भी एक मैंने वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि नैपीज़ को कैसे यूज़ करना है। उसमें भी मैंने बताया था कि हर दो से तीन घंटे में आपको नैपी चेंज करना चाहिए बच्चे का। अगर आपने मेरी वो वाली वीडियो नहीं देखी तो आप, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। और आपको ख्याल रखना चाहिए कि अगर थोड़ी सी भी कहीं उसको रेडनेस है या फिर सोलन दिख रहा है आपको उसका प्राइवेट पार्ट, तो आप मे बी उसको कुछ इन्फेक्शन होगा तो आपको इमीडिएटली डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। अब जानते हैं कि क्या प्रिकॉशन रखनी चाहिए आपको फोर स्किन को बैक करते हुए। देखिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ यही है कि आप बिल्कुल भी फोर्स अप्लाई नहीं नहीं करिए, क्योंकि जो बच्चों की स्किन होती है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। अगर आप फोर्स अप्लाई करेंगे तो मे बी वहाँ उसको पेन हो सकती है, बच्चे को, बच्चा रोएगा, उसको इरिटेशन हो सकती है, या वो जो पोर्शन है वो स्वेलो हो सकता है, या फिर वो टेयर हो सकता है, या फिर ब्लीडिंग हो सकती है वहाँ से। तो ये सब चीज़ें हैं जो इससे बहुत सारी आगे बच्चे को फ्यूचर में भी कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। हाँ, एक चीज़ और है जो बहुत ही भयानक है कि अगर आप ज़्यादा फोर्स अप्लाई करने की कोशिश करेंगे तो कई बार होता है फोर स्किन जो होती है हेड ऑफ the penis से स्टक हो जाती है और उसके लिए फिर हमारे को सर्जरी ही करवानी पड़ती है, जिस कंडीशन को हम phimosis बोलते हैं। तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए बेटर है कि जो नेचुरल प्रोसेस है उसको नेचुरली ही होने दें। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि आप आहिस्ता आहिस्ता उसको बैक करें, लेकिन बहुत ही हल्के हाथों से, बच्चे को उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। देखिए, मैंने अभी आपको बताया कि कंडीशन होती है जिसको हम phimosis बोलते हैं, जिसमें जो फोरस्किन होती है वो हेड ऑफ the penis के साथ स्टक हो जाती है। अगर आपका बच्चा छः साल से ऊपर है और उसकी फोरस्किन तब भी बैक नहीं हो रही है तो इसके लिए दो मैं आपको ऑइंटमेंट्स रिकमेंड करूँगी। एक है टेनोवेट और दूसरी है मोमेटासोन। ये दो आप ऑइंटमेंट्स अपने बच्चे के, ये बहुत सारी वैसे तो मार्केट में बहुत सारी स्टेरॉइड जो ऑइंटमेंट है वो आती हैं मार्केट में, आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके कोई भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन दो हैं जो मैं आपको बता रिकमेंड करूँगी, एक है टेनोवेट और दूसरी है मोमेटासोन। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव हैं स्टेरॉइड ऑइंटमेंट्स, तो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन एक बार आप यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से एडवाइस ज़रूर ले लीजिए। और दूसरी बात ये है कि अगर आपका बच्चा छः साल से नीचे है तो आप ये ऑइंटमेंट्स बिल्कुल भी बच्चे के ऊपर अप्लाई अप्लाई ना कीजिए। टाइम के हिसाब से वो खुद ही फोर स्किन बैक हो जाएगी। हाँ, अगर बच्चे को कोई प्रॉब्लम है छः साल से ऊपर भी बच्चे की जो स्किन है वो बैक होने में प्रॉब्लम हो रही है, बच्चे को यूरिन पास करने में प्रॉब्लम हो रही है, उसको पेन हो रही है, तो एक बार आप डॉक्टर को कंसल्ट करके ये ऑइंटमेंट्स ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ऑइंटमेंट से फ़र्क पड़ जाता है तो आपको सर्जरी की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर हमारे को ये ऑइंटमेंट से कोई भी फ़ायदा नहीं होता है तो लास्ट जो इसका एक मेथड है फोरस्किन को बैक लाने का वो है सर्जरी। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको यूज़फुल लगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके बताइए अगर आप किसी और टॉपिक के बारे में कुछ जानना चाहते हैं। Thanks for watching.